नाराइन नाराइन फ्रेंस आज मैं आपके लिए दिखाऊंगे लेंगे की कटिंग और सलाइ करके बिल्कुल सरल तरीके से कली वाला लेंगे की कटिंग और सलाइ करके दिखाऊंगे बिल्कुल मार्केट चेंस लेंगा बना कर आप घर पर ही तैयार कर सकती है देखे हम ये इसकी जो लेंद थोड़ी कम ही थी पहले से तो हमने इसमें से पल्ले को कट करके अलग कर दिया तो ये चार मीटर कपड़ा भचा हुआ है अब ये देखी हमने इसको चार बार फोल्ड कर लिया है अब इसको एक बार और फोल्ड कर लिया है अब यहां से हम इसको एक बार हम बनाएंगे 16 कली का लेंगा अब इतना मोटा कटिंग करने में दिक्कत आएगे तो हम इसको एक गिरी को इसको बापस खोल देंगे यह देखे इस तरीके से अब हम इसको क्या करना है उब यह देखिए इसकी चोड़ाई पूरी 20 इंच आ रहे है तो हमें क्या करना है इसको हम बीच में से कट करके आधक करेंगी ये देखी अब यहां से हमें 10 इंच पर मार करना है इसके पूरी चोड़ाई 20 इंच है तो यहां से उपर से लेके नीचे तक हमें पूरे में 10 इंच पर मार करना है अब यहां से हमें सीरी लाइन को मिलाना है अब यहां से हम इसकी कटिंग करेंगे अब इसकी पीछ में से कटिंग करके हमने इसको दो भाग में कर लिया है अब यहां से भी फोल्ड है तो यहां से भी हम इसकी कटिंग करेंगे अब यह देखे एक, तो, टी, चार, पांच, छे, साथ, आठ, यह आठ कली साथ, और आठ कली इस साथ, से तो यह लेंगा 16 कनी का बनकर तैयार होगा अब हम लेंगे कि लंबाई का साथ लगाएंगे, लंबाई हमें complete बनी हुई लेंगे कि 40 इंच चाहिए, तो यहां से हम निंची टप को रख लिया है और हम यहाँ पर लंबाई का मार्क लगाएंगे, अब उसमें उपर लगाएंगे हम 2 इंच का बैल्ट, तो यहाँ पर हम ल 17 इंच मार्जनेट करेंगे, तो यह हो जाएगा 1549 इंच तो लंबाई रेंगे की रखेंगे हम 1549 इंच, अब हम इसकी कमर का साज लगाएंगे, कमर है इसकी 43 इंच यानि 13 इंच अब 43 को हम 16 से टिवाइड करेंगी, क्योंकि हम 16 का लेंगा बना रहाएंगे, इसलिए हम 43 को सोला से डिवाइड करेंगे 43 को सोला से डिवाइड करने से यह आएगा 2 इंच और 6 पाइंट यानि पौनी 3 इंच अब हम इसको 3 इंच ही मान लेते हैं अब कलियों को जोइंट करने के लिए हमें इसमें आधा आधा इंच मार्जन चाहिए दोनों साइट से तो हम इसमें एक इंच मार्जन आट करेंगे तो कली की चोड़ाई हो जाएगी 4 इंच तो हमें यहां पर 4 इंच कली की चोड़ाई रखना है अब यहां से पूरी चोड़ाई 10 इंच है तो यहां पर हमें 3 इंच पर मार करना है साट कोने से और इस साट भी हमे इंची टेप को रखना है यहाँ पर यह देखि इस तरीके से यहाँ पर हम कुछ बजन रख देंगे और इंची टेप अच्छे से हमें स्ट्रेट खीच के पकड़ना है और यहाँ पर हमें सीधा मार्क करना ताकि जो कल यह हमारी बिल्कुल सेप में कटकर तैयार हो तिरची न अब हम इसकी कटिंग करेंगे अब यहाँ से कली की कटिंग करना है अब इस सैट से भी हमें कली की कटिंग करना है तो यह देखिए हमने दोनों सैठ से कली कि कटिंग कर लिय है अब यह दिक की बीचा भी जिर्ची जब कर रखके हमें इसकी लंबबाई को न आपना है इसकी लंबाई आ रहे है यहाँ पर साड़े करना है यह देखिए बीच में कटिंग हमें नहीं करना है दोनु साथे कोने से हमें हलकी सी गोलाई देते हुए तिर्ची सेफ में कटिंग करना है अब इस उपर वाली कली को उठा कर हम इस वाले पार्ट पर रखेंगे यह देखिए अब यहां से भी हमें इसकी भी कली की कटि कर सकते हैं या डारेक्ट कली को रखकर भी इस तरीके से भी कटिंग कर सकते हैं कि वीडियो को लाइक करें सेर करें चैनल पर पहली बार आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन पर किलिक करां आल का उसन दाएं ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंचे अब नीचे से भी इसी के बराबर हमें सेप में कटिंग करना है, इसी कली के बराबर अब यह देखी सूला कली कटकर तैयार हो गई है और हमने जो इसके पल्ले को अलग किया दर कटिंग करके इससे हम बनाएंगे बिलाउज और लटकन अब हम करेंगे अस्तर की कटिंग, हमने अस्तर तीन मुटर लिया है क्रेप का पहले हमें इसे डवल फोल्ड करना है, तो यह देखी इस तरीके से हमने इसको डवल फोल्ड कर लिया है डवल फोल्ड करने के बाद हमें इस तरीके से लखना है अब यहां से हम इस कोने को उठा कर यहां पर इस तरीके से मिलाएंगे हम अस्तर की कटिंग अमरेला सिप में कर रहे हैं यह देखे इस तरीके से अब हम उपर से पहले कमर का साइड लगाएंगे कपड़ी को हमने चार वार फोल्ड करके रख लिया है तो हम कमर है इसकी 43 इंच 43 को हम 4 से डिवाइट करेंगे तो यह आएगी पौनिंग 11 इंच इस तरीके से इंची टेप को फोल्ड करके चार वार आप इस तरीके से निकाल सकते हैं तो यह आ रही है पो आन्ग 9 या पर हमें चोड़ाई में नहीं क्या रखेलना है पहले हम उपर से इंची टेप को रखेंगे क्यों दियारा नंगो कैसे और लंबाई में मार्क स्थ ये इस तरहेक। से अब यहां से हमिलां को मिलाना हूं ही अब हम इसकी लंबाइक कफेंगे यह देख्या यह पौह मोप घ्यारा इंच अब यहां से हम लगाएंगे कि लंबाइक का साइज हुपर से हमें इंचिटिक को दो इंच निकालके दकना indrach जो मार्क लगाया उससे क्यूंकि कि उपर हम इसमें 2 इंच का बैट लगाएंगे और भी यहां पर हमें लंबाई का मार्क लगाना है लंबाई पूरी लेंगे कि 40 इंच हैं तो हमें क्या करना है अस्तर को हम नीचे से एक इंच फोल्ड करेंगे और उपर से भी आदा इंच स्लाइँ में जाएगा तो इसकी लं बंबाई आएगी 37 इंच तो अब यहां पर हमें पूरे में 37 इंच पर मार करना है 37 मतलब 37 इंच अब देकि उपर से हमें बिलुकुल इंची टेप को मार्ख से मिला कर रखना है और नीचे पूरे में 37 इंच पर मार करना है अब यहां से हमें लाइन को मिलाना है अब यहां से यह देखिए यहां पर यह तोनों पार्ट का कपड़ा काम है तो यहां पर हम जोइंड लगाएंगे अब हम इसकी कटिंग करेंगे अब यहां से इस कपड़े से इसमें हम जोइंड लगाएं तो यह देखिए हमें इस तरीके से इसको रखना है इसके नीचे जो कपड़ा इसका कम है उपर वाले पार्ट का बहां से हमें इसको एक इंच अंदर की साइट करके रखना है यह देखिए इस तरीके से रखना है एक इंच अंदर की साइट करके अब यहां से नीचे से बिल्कुल बराबर सेफ में कटिंग करना है अब यह देखिए यहां से यह वाला पार्ट है यह पहले से जोइंड है तो इस दोनों पार्टों को भी हम से लाई लागा कर जोइंड करेंगे इसके बाद फिर हम यहां पर इस पार्ट को जोइंड तो अस्तर की cutting हो गई है अब हम करेंगे इसकी बेल्ट की cutting को cutting करने के लिए हमने इस कपड़ी को double fold करके रखा है और यहां से इसकी लंबाई रख रहे हम पाँच इंच और डवल फोल्ड करके रखा है तो जो कमर है वो है 43 इंच 43 का आधा करेंगी तो यह आएगा करेंगे चुकि यहां से इसको कटिंग करेंगे अब हम इसकी लिए कैन कैन कपड़े की कटिंग करेंगे तो यह देख के यहां से इसकी पूरे अर्च की लंबाई आ रही है, पूरे लेंगी की कटिंग हो गई है नेक्स वीडियो में फिर मिलते हैं इसकी सिलाई के साथ थैंक्स पॉर वॉचिंग वीडियो नाराइन नाराइन